हेलो फ्रेंड्स, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही में प्रेस कर दीजिएगा बेल आइकन के बटन को, जिससे मेरे वीडियो की जो भी नोटिफिकेशंस आएँगी तो वो आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो आइए आगे देख लेते हैं।
तो आज हम बनाएँगे काले चने की बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी। तो काले चने की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने रात भर इसे भिगो के रख दिया था। तो जब चने हमारे अच्छे से फूल जाएँगे तब हम इनको बॉईल करने के लिए रखेंगे। तो यहाँ पे हमने कुकर में चनों को डाल दिया है, पहले वाला पानी हमने निकाल दिया है, तो हम इसमें अच्छा साफ़ पानी डालेंगे। तो आप पानी अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि वो आपके चने पर निर्भर करता है। तो बस इसमें थोड़ा नमक डाल देंगे, इसको हम कवर करके इसको गैस पे चढ़ा देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक सीटी तेज़ लगाई है और दो से तीन सीटी मैंने स्लो गैस पे लगाई थी। तो प्रेशर अच्छे से रिलीज़ हो गया है, अब हम इसे खोल लेंगे। तो देखिए चने हमारे बहुत ही बढ़िया तरीके से पक गए हैं। तो मैं आपको उसको हाथों से दिखाती हूँ। इस तरीके से देखिए कितने बढ़िया ये सॉफ्ट हो गए हैं, लेकिन हमने इन्हें ओवर कुक भी बिल्कुल भी नहीं करना है। तो यहाँ पे हमने दो प्याज ले लिए, दो से तीन हरी मिर्ची, सात आठ लहसुन की कलियाँ और तीन टमाटर ले लिए हैं। तो सभी को हम मिक्सी में पीस लेंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए चढ़ा दिया है। तेल में जीरा डाल देंगे, एक पिंच में यहाँ पे हींग डालूँगी। तो हींग बिल्कुल भी स्किप मत कर कीजिएगा, हींग इसमें बहुत ही बढ़िया काम करती है और चना है तो इसमें हींग हमारे को डाइजेस्ट करने में भी बहुत ही बढ़िया रहती है। तो एक तेज पत्ता डाल देंगे, दो लौंग, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का मैंने यहाँ पे डाला है और तीन से चार मैं यहाँ पे काली मिर्च डालूँगी। तो अब हम मसाले को इसमें डाल देंगे और तेल में अच्छे से भून लेंगे। तो चलाते हुए ही हम हाई फ्लेम पे इसे भूनेंगे ताकि हमारा मसाला बहुत ही बढ़िया तरीके से भुने। तो आप देख सकते हैं हमने चलाते हुए मसाले को भून लिया है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। तो नमक हम थोड़ा ही ऐड करेंगे क्योंकि हमने पहले भी नमक को ऐड किया है। हाफ छोटा चम्मच मैं हल्दी पाउडर डालूँगी और एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर लिया है। इससे हमारी जो सब्ज़ी है ना वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और गाढ़ी बनेगी। यहाँ पे मैंने हाफ छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर डाल दिया है। थोड़ा सा मैंने कश्मीरी लाल मिर्च भी इसमें ऐड किया है। तो सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे अपना टमाटर की प्यूरी। तो लीजिए हमने टमाटर की प्यूरी भी डाल दी और मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को।
तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो जिस जार में हमने मसाला पीसा था, उसी जार में हमने थोड़ा सा पानी लेके मसाले में डाल दिया है। अब हम इसको कर देंगे कवर और मसाले में जब तक ऑयल ना सेपरेट हो जाए, तब तक हम इसे भून लेंगे। तो लीजिए हमारा मसाला भून के बिल्कुल तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ये फूल गया है। तो आप देख सकते हैं, ये इंडिकेशन होता है कि मसाला बहुत ही बढ़िया तरीके से फूल गया है और इसने ऑयल भी बढ़िया से सेपरेट कर दिया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे अपना बॉयल किया हुआ चना। तो सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए कितना बढ़िया अभी से ही कलर इसमें आ गया है। तो बस हम सभी चीज़ों को मिक्स करके इसको कवर करके अच्छे से पाँच से सात मिनट के लिए पका लेंगे ताकि जो मसाला है वो हमारे अच्छे से चने में एब्जॉर्ब हो जाए। तो पाँच से चार मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं। कलर कितना बढ़िया आ गया है। आप चाहे तो थोड़े से चने यहाँ पे मैश भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसे ही अच्छे लगते हैं तो मैंने ऐसे ही इन्हें रखा है। तो बस अब इस स्टेज पे हम गरम मसाला डाल देंगे। इसका और भी बढ़िया फ्लेवर बढ़ाने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डाली है। आप इसको ज़रूर डाल के देखिएगा। आपकी सब्ज़ी भी बिल्कुल जैसे हम मार्केट में खाते हैं ना होटलों में, वैसी ही बनेगी। तो इन सभी को हमने मिक्स कर दिया। इसको सिर्फ अब हम एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे। तो लीजिए हमारी सब्ज़ी बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। कलर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसमें आया है। तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप भी काले चने की सब्ज़ी बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो गैस को मैंने बंद कर दिया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे भैया बहुत ही बढ़िया जो हमारा सब्जी का टेस्ट बढ़ाता है, हरा धनिया। तो हरे धनिए से हमारी सब्जी में चार चांद लग जाते हैं। तो इसको भी आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि धनिया का अलग ही फ्लेवर होता है। तो बस काट के हमने इसमें धनिया ऐड कर दी है। अब हम धनिया को सब्जी में मिक्स कर लेंगे। तो देखिए है ना कितनी बढ़िया मसालेदार सब्जी हमारी बन के तैयार हुई है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे ना फ्रेंड्स, तो आपकी सब्जी भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बन के तैयार होगी। तो काले चने की सब्जी भाई मेरे यहाँ तो सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है, क्योंकि मैं इसको बनाती हूँ बिल्कुल सिंपल और स्पाइसी। तो मेरे यहाँ तो ये सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो फ्रेंड्स रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।